हेलो दोस्तों कैसे आप सभी लोग आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे चैनल लोनीज भाई जी पर मैं हूँ आपका दोस्त समित कुमार लेकर आया हूँ आपके लिए एक और नव इंफॉर्मेटिव वीडियो लो से संबंदित आज हम इसमें आगे कंटीनू करेंगे अपन दोस्तों घौरा के अंदर एकट वर्ड यानिकी अधी नियम वर्ड को शब्द को परिभाषित किया गया है इन समिष में से कौन सी धारा है जिसमें एक्ट वर्ड को ृटीफाइन किया गया है अभर बात करते हैं हमारे अगले पर्षन के बारे में जो है हमारा Indian Contact Act 1872 से भारते समीदा अधिनियम 1872 से क्या है कि किस खंड के अंदर यानि कि किस धारा की बात की जा रही है परपोजल यानि कि प्रस्ताव शब्द को परिवाशित किया गया है तो इसे परिवाशित किया गया है Section 2A के अंतरगत धारा 2A के अंतरगत अब हम बात करते हैं हमारे अगले पर्षन के बारे में जो है हमारा Code of Criminal Procedure CRPC 1973 से प्रादिक प्रकिरिया सहीता 1973 से क्या है कि किस धारा के अंतरगत सत्र नियाल ने सत्र नियाल ने यानि की Section Court की बात की जा रही है को मामले और अपील को स्तानांतरित करने की शक्ति प्राद की गई है तो ये है हमारी CRPC की धारा 408 अगर हम बात करे 407 की तो High Court के पास यह Power दी गई है अगर हम बात करे 406 की तो यह Power दी गई है Supreme Court के पास सीमा अधिलियम 1963 की इस Act के तहत नियाल ने के पास अधिलियमित के बाहर किसी भी वादी को अधिलियमन के प्रवधानों से मुक्त करने की कोई भी शक्ति प्राप्त नहीं है सादानन निहित अधिक सवारी करना और समान्य निहित और अति सवारी तो इसका लास जो है वो बि अगले परशन के बारे में हमारा अगला परशन किससे संबंदित है हमारा स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट से विशिष्ट रहत अधिनेमन से क्या है कि निशेदग्या यानि इंजंग्शन नहीं की जा सकती इन सभी पॉइंट के अनुसार कौन सा सही जवाब है पहला पॉइंट क विशेश रूप से लागू करने योगे है या नहीं है या दो और तीन ये इसका सही जवाब है तो लास्ट हमारा बिल्कुल इसका सही जवाब है अब हम बात करते हैं हमारे अगले परशन के बारे में यानि कि जूरिस्प्रूडन से है हमारा निया शास्त्र से है कि किसने का था कि स्वाभित्व किसी वस्तु पर मून नियंत्रित है यह बात की गए थी किस के दौरा पोलेंड के दौरा यह इस बात के बारे में कहा गया था अब हम बात करते हैं हमारे अगले पर्षन के बारे में हमारा अगला पर्षन जो है वो सम्मद्दित है पोस्को एक्ट 2012 से यानि कि प्रोटेक्शन ऑफ चाइल्ड फ्रॉम सेक्श्वल ओफेंसे योन अपराद से बच्चों का संदक्ष्ण अधिलियम की बात की जा रही है कि निम्लिक्त में से किस धारा में अश्लील उ के बारे में कि ट्रांसफर और प्रोपर्टी एक 1882 के अनुसार संपत्ति का हस्तांत्र अधिनियम के अनुसार निम्लिक्त में से कौन सी धारा है इन सभी में से जो बात करती है समेकन के सिद्धांत के बारे में जो की शामिल किया गया है समेकन का सिद्धांत शामिल किया गय में जो है हमारा sexual harassment of women at workplace at 2017 कारियस तल पर महिलाओं से योन उत्पीडन अदिनियम 2013 की धारा 9 के तहत शिकायत दर्ज करने के लिए निर्धारित समय क्या है यानि कि एक बात ध्यान रखें कि धारा 9 में सिकायत की जाती है और सिकायत को दर्ज करने के लिए क्या समय सीमा निर्धारित की गई है तो उसके लिए समय सीमा निर्धारित की गई है कि तीर महिने के अंदर आपको ऐसा करना है अब बात करते हैं हमारे अगले परशन के बारे में जो है हमारा राइट ओफ परसन विद डिसेबेलिटी एक 2016 यानि की विकलांग व्यक्ति का अधिकार अधिकार अधिनियम अधिक शामिल नहीं किये जा सकते तो इसमें बात की गई है ग्यारा सदश्य से ज्यादा शामिल नहीं किये जा सकते दब जब आप धारा चुटर के सब सेक्शन एट को पढ़ेंगे तब ही आपको इसका सही जवाब जो है मिलेगा अब हम बात करते हैं हमारे अगले परशन के बारे में जो है कोड और सिविल प्रोसीजर सीपीसी सिविल प्रकिरिया सहीतां 1908 से कि दिवानी भाध में संशिक्त प्रकिरियाओं में संधर में निमलिक्त में सिख कौन सा कत्थन बिलकुल सही अब पढ़ते हैं पहला क्या है एक लिखित अनुबंद से उत्पन होने वाली परतिवादी द्वारा द्याधन में एक परिनिर्धारित मांग की वसूली के लिए अवहन किया जा सकता है दूसरा पॉइंट है सिग्र अधिनेर्णे से हित में किसी भी दिवानी नयाले के द्व से विवेक और से लागू किया जा सकता है तीसरा है परतिवादी को बचाओ के लिए अनुबंद लेने की आवशक्ता होती है जो यदि परदान की जाती है तो शर्त रही तो होनी चाहिए या फोर्थ है हमारा यह सभी कथन सही नहीं है तो इसका जो पहला है वो बिलकुल सह पहला है अब हम बात करते हैं हमारे अगले परशन के बार में जो हैं हमारा lands 1072 से बारती साक्षी अद नियम 1812 से तो बारती साक्षी अदियू-8 पड़ने के साथ सब्सक्राइब शिफ्ट हो सकता है तो जब हम बात करते हैं धारा 101 की सेक्शन 101 की तो वो कभी भी शिफ्ट नहीं होता अब हम बात करते हैं हमारे अगले परशन के बारे में की protection of women from domestic violence act 2005 यानि कि गरेलों हिंसा में महिलाओं की सुरक्षा दिनियम 2005 की बात की जा रही है कि इसकी धारा 20 के अनुसार जो भी आर्थिक रहात यानि monetary relief provide किये जाते हैं उसके बारे में किसको दिये जाएंगे किसको provide किये जाएंगे क्या वो पीडित को दिये जाएंगे पीडित के बच्चे को दिये जाएंगे पीडित और पीडित के बच्चे को दिये जाएंगे या उपरयोक्त में से किसी को भी नहीं दिये जाएंगे तो वो दोनों को दिये जाएंगे जब आप सेक्शन 20 को पढ़ेंगे protection of women from domestic violence act यानी डीवीक 2005 को तब आपको इसको सही जवाब मिल जाएगा अब हम बात करते हैं हमारे अगले परश्ण के बारे में हमारा अगला परश्ण है indecent representation of women prohibition act 1986 महिला का अशलील परतिनिदितव निशेद अदिनियम 1986 यानी कि इस धारा इस एक्ट के अंदर निम्लिक्त में से किस धारा में महिला का अशलील परतिनिदितव शब्द को परिभाशित किया गया है तो क्या ये धा दारा दो B में बात की गई है दारा दो C में या दारा दो D के अंतरगत इसकी बात की गई है तो ये कोशन मैं आप सभी के लिए छोड़ रहा हूं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ इसका जवाब में शेयर करूँगा तो आज की वीडियो में इतना है फिर मिलेंगे हम ए पूड़े रही है मित कमार नोलिज भाई जी के साथ